जय हिंद। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि dravida nadu wiwad आखिर है क्या। हाल ही में dravida nadu wiwad बहुत ही चर्चा में है। आइए जानते हैं dravida nadu है क्या। देखिएगा, A Raja, इनका नाम है A Raja. ये राजा ये Tamil Nadu के एक नेता हैं। इन्होंने हाल ही में एक बयान दिया जिसमें इन्होंने कहा जिसमें इन्होंने कहा कि सरकार हमें, इन्होंने अपने बयान में कहा कि सरकार हमें ज़्यादा परेशान ना करे, कि हमारी जो ऑटोनॉमी स्वायत्तता राज्य की बरकरार रखे, अदरवाइज़ हम Periyar के पद चिन्हों पर, Periyar कौन है मैं आपको बाद में बताऊंगा लास्ट में, Periyar के पद चिन्हों पर चलते हुए अलग राष्ट्र dravida nadu की मांग करने लगे। इन्होंने अपने बयान में कहा और कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह हमें अलग राष्ट्र की मांग, अलग राष्ट्र की मांग के लिए मजबूर न करें। ये डीएमके के सांसद हैं, इन्होंने डीएमके के सांसद हैं, इनका नाम है A Raja, एंटी मुत्थु राजा। इन्होंने अपने बयान में कहा। अब आप सोच रहे होंगे कि आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये dravida nadu है क्या। तो dravida nadu आपने Tamil Nadu सुना ही होगा, Tamil Nadu तो सुना है, dravida nadu कहाँ से आ गया है तो देखिए Tamil Nadu, सबसे पहले देखिएगा Tamil Nadu. Tamil Nadu क्या है, जहाँ तमिल लोग रहते हैं तो उसे क्या कहते हैं, Tamil Nadu. Tamil Nadu में तमिल लोगों के लिए एक अलग राज्य बना दिया गया जिसे Tamil Nadu कहा जाने लगा। ये जो इसके अंदर अब जो Tamil Nadu है, अब जो Tamil Nadu है इसके अंदर क्या द्रविड़ लोग रहते हैं, इसके अंदर में कुछ द्रविड़ लोग रहते हैं। तो Periyar की मांग थी, Periyar जो थे उनकी मांग थी कि जब देश का विभाजन हो, जब देश का विभाजन हो तो देश को चार भागों में विभाजित किया जाए। ये Periyar का सबसे बड़ा लक्ष्य था। अब जानिए Periyar का सबसे बड़ा लक्ष्य था कि जब देश विभाजन हो तो चार भागों में हो, कौन कौन से, तो देखिएगा सबसे पहले वो चाहते थे कि एक पाकिस्तान बन जाए, पाकिस्तान में टूट जाए भारत, पाकिस्तान के बाद बांग्लादेश में, और बांग्लादेश के बाद एक हिंदुस्तान। और ये जो हिंदुस्तान है, ये जो हिंदुस्तान है यहाँ कौन, हिंदुस्तान जो हिस्सा जहाँ हिंदी बोला जाता है वो हिंदुस्तान कहा जाने लगा। और चौथा जो मांग था, चौथा जो था वो था dravida nadu. dravida nadu में चार राज्य थे। dravida nadu जो था उसमें चार राज्य की मांग किया जाता था, जिसमें आंध्र प्रदेश हो गया आपका, ये आंध्र प्रदेश, कर्नाटक हो गया, Tamil Nadu हो गया और केरल, ये चार राज्य dravida nadu के अंतर्गत थे। अब समझते हैं ये आखिर कौन थे Periyar. तो Periyar, इनका जन्म हुआ था 17 सितंबर अठारह को और इनका निधन हुआ था 24 दिसंबर 1973 को। इनका पूरा नाम था इरोड वेंकट नारायण नायकर रामासामी। रामास्वामी। इनका अन्य नाम भी था ई वी आर Periyar या वाइकम बिरार कहा जाता था। ये पेशे से राजनेता, सामाजिक कार्यकर्ता और सुधारवादी थे। बतौर नेता सफर, इनके नेता का सफर देखिएगा। सबसे पहले 1919 में इन्होंने क्या किया, भारतीय राष्ट्रीय जो कांग्रेस है उसमें शामिल हो गए। 1922 में मद्रास प्रेसिडेंसी कांग्रेस समिति के अध्यक्ष बने ये।
Periyar. इसके बाद 1924 में Periyar ने अप, ने वाइकम सत्याग्रह किया। 1925 में कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया इन्होंने, कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद उन्नीस सौ उनतीस में अपना उपनाम नायकर को छोड़ा, नायकर को छोड़ा। इसके बाद nineteen thirty eight, nineteen thirty eight में Tamil Nadu तमिलों के लिए नारा दिया। 1944 में Justice Party का नाम बदलकर द्रविड़ कड़गम किया इन्होंने। इनके बारे में कुछ खास बातें देखिएगा। ये पंद्रह साल की उम्र में पिता से अनबन के चलते घर छोड़ दिया इन्होंने। प्रशंसक उन्हें Periyar कहते, इसका मतलब पवित्र आत्मा या सम्मानित व्यक्ति होता है। द्रविड़ आंदोलन शुरू कर Justice Party बनाई जो बाद में द्रविड़ कड़गम हुई। उन्हें एशिया के सुकरात की संज्ञा दी गई। ब्राह्मणवाद के विरोध और रावण, रावण को अपना नायक माना इन्होंने। बाल विवाह, देवदासी प्रथा, स्त्रियों और दलित शोषण के खिलाफ खड़े हुए ये। सरकारी नौकरियों और शिक्षा के क्षेत्र में आरक्षण का प्रस्ताव भी रखा Periyar ने। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा। Thank you.